हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल स्वागत आपको फिर से एक बार नई वीडियो के साथ आज का हमारा टोपिक है कि हम अपने डेश्टूप की पुरानी हाट ड्राइब को या डेट हाट ड्राइब को हम किस तरीके से ठीक कर सकते हैं और कैसे उसको हम सॉलूशन उसका निकाल सकते हैं तो सबसे पहले चलेंगे अपने हाट ड्राइब के पास और कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं इसी के बारे में वीडियो को चले स्टार्ट करते हैं में देख सकते हैं यह हमारा घ्राइब है और इसी हाट ड्राइब को हम आज रिपेर करने वाले थो इसकी डिटेल में आपको चेकरा देते हूं यह सी-गेट क्वरांड का看一下 और इसकी जो storage है और 200 GB और यह जो आप back side में देख रहे हैं यह इसका motherboard होता है और इस motherboard को निकालने के लिए आपको सबसे पहले इसके सारे page को open करने होंगे तो इस page को सबसे पहले सारे page हम open कर लेंगे तो फ्रेंट्स आज की वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग और इंपोर्टन होने वाली है अगर आप हमार चैनल पर नए है तो हमार चैनल को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें है तो सबसे पहले मैं इस सारे पेज पेज को मैं ओपन कर लेता हूं कि इस पेज को उपन करने के लिए आपके पास इस टार वाला जो स्कूरूर ड्राइबर होता है उसकी जुर्थ पड़ेगी उसी के थुरूर आप उपन कर सकते हैं और बिल्कुन यह आपको आसानी तरीके से उपन करना है क्योंकि आपको मदर बॉर्ड में जो स्क्रेच हो नहीं लगने चाहिए नहीं तो आपका हार्ड ड्राइब क्यों कर देड़ हो सकता है तो स्म्पली है मैं सारे पेज ओपन कर लिया है और उपन करने के बाद यह पूरी तरह से खुल चुका है और इसकी मदर बॉर्ड को मैं इसको हलके आथों से निकाल लेता हूं अधन निकालने के बाद आपको मैं इसकी आप सबसे पहले देख सकते हैं कि जो हार्ड ड्राइब की ठीरी पीन है यह हमारे मदर बॉर्ड से अटेच होता है जिसके थूरू जो डाटा होता हो ट्रांसफर होता रहता है और कुछ इस तरीके से इसके अंदर जोएंट होता है तो सेंपली मैं आपको इस मदर बॉर्ड के लिए मैं दिखाता हूँ यह आप देख सकते हैं यह हमारी चीप होती है जिसके थूरू हार्ड ड्राइब वर्क करता है यह सारी आइसी चीप होती है और यह सारे कॉंपोनेंट इसके बहुत ही माइनर होते हैं बहुत ही चोटे-चोटे कॉंपोनेंट लगे होते हैं तो पहला स्टेप फ्रेंड्स आपको यह दिखाता हूँ कि आप किस तरीके इसको सही कर सकते हैं सबसे पहले जो आपकी साटक की जो केबल जहां पर आप इरेजर के थुरू आपके घर में जो रवर होते हैं उसके थुरू आप इसको साफ करके इसको अच्छी तरीके से आपको साफ कर लेना है देन साफ करने के बाद सबसे पहले इस मदर बोड को आपको फिट कर लेना है और फिट करने के बाद आपको अपने कंप्यूटर में attach करके यहाँ पर आपको hard drive की detection को check करना है कि वहाँ पर आपका hard drive so कर रहा है या नहीं कर रहा तो simply कुछ एक दो page आपको लगाना है उसके बाद आपको अपने computer से कि इसको attach कर लेना है उसके बाद फिर भी आपका hard drive नहीं चलता तो आपको दुबारा से अपने motherboard को बाहर निकाल लेना है यहाँ पर जितने भी आपको component नजर आ रहे हैं इन सभी component में आपको करना क्या है आपके घर का जो तूत बरस होगा उसको तूत बरस को आपको petrol में भीगो कर और इस पूरे motherboard पर आपको चलाना है सिंपली इस तरीके से हलके हाथों से चलाना है कि इस motherboard पर जो भी component है वो डैमेज ना हो और पूरी तरह से साफ भी हो जाए तो आपको इस motherboard के पहले धूप में आपको सुखा लेना है शुखाने के बाद आपको यहां पर फिट करना है पहले आपको इस बोड को सुखा लेना अच्छी तरीके से उसके बाद इसको फिट करना है simply fit करने के बाद आपका hard drive अपने system से connect करने पर बिल्कुल अच्छी तरीकी से चल जागा friends यह वीडियो आपको पसंद आयो तो please like, share and subscribe करना न भूले